नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़। मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की Maha Debate का। आज बात देश के सबसे बड़े मुद्दे पर। 1976 के बाद ऐसा हो रहा है जब लोकसभा स्पीकर को लेकर पक्ष और विपक्ष में तकरार है। विपक्ष की शर्त को मानने से सत्ता पक्ष ने इनकार कर दिया, जिसके बाद स्पीकर के पद को लेकर टकराव की स्थिति बन गई। विपक्ष ने स्पीकर पद के चुनाव में सरकार को सहयोग देने की बात कही, लेकिन एक शर्त पर, वो थी डेप्यूटी स्पीकर का पद विपक्ष को मिले, लेकिन विपक्ष की शर्त पर सत्ता पक्ष सहमत नहीं है, जिसके बाद अब लोकसभा स्पीकर के लिए चुनाव होगा। विपक्ष की जिद बिगड़ गई बात।
पूरे ऑपोजिशन ने कहा है कि हम स्पीकर को, को सपोर्ट करेंगे, मगर कन्वेंशन ये है कि डेप्यूटी स्पीकर ऑपोजिशन को मिलना चाहिए।
शर्तों पर बात, एनडीए नहीं सहमत।
ऐसे शर्तों के आधार पर कि किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति या पर्टिकुलर पक्ष का ही उपाध्यक्ष हो, वो लोकसभा की कोई परंपरा में नहीं बैठे।
स्पीकर पर टक्कर, बाकी है पिक्चर। आजादी के बाद ये तीसरी बार है जब स्पीकर पद के लिए पक्ष और विपक्ष में सहमति नहीं बनी है। अब स्पीकर पद को लेकर चुनाव होगा। नंबर गेम में एनडीए विपक्ष से आगे है, फिर भी विपक्ष अपनी जिद पर अड़ गया है। आज Maha Debate में इसी पर करेंगे चर्चा। तो विपक्ष खुद बिखरा हुआ दिख रहा है, दूसरा नंबर गेम में भी पिछड़ा हुआ है, तो क्यों फिर जिद है, इसी पर करेंगे चर्चा। खास मेहमान मेरे साथ जुड़ेंगे, लेकिन पहले Maha Debate के सवाल क्या रहेंगे उन सवालों पर डालते हैं नजर। पहला सवाल Maha Debate का रहेगा, विपक्ष की जिद कितनी सही? ये पहला सवाल आज की डिबेट का रहेगा। अगला सवाल रहेगा, यानी कि दूसरा सवाल रहेगा, बिखरा विपक्ष कितना सक्षम? और तीसरा और आखिरी सवाल रहेगा, स्पीकर पर टक्कर, क्या बाकी है पिक्चर? इन सवालों के इर्द गिर्द आज की मध्य प्रदेश की Maha Debate रहेगी। मेरे साथ खास मेहमान जुड़े हुए हैं। हमारे मेरे साथ जुड़े हुए हैं कांग्रेस के पूर्व विधायक हैं शैलेंद्र पटेल, सुरेश वर्मा जी हैं वरिष्ठ पत्रकार हैं, बतौर पॉलिटिकल एनालिस्ट डॉक्टर आर के शुक्ला भी इस पैनल में जुड़े हुए हैं। bjp के स्पोक्स पर्सन का हम इंतजार करेंगे कि वो हमें जल्द ही ज्वाइन करें, लेकिन पहला सवाल शैलेंद्र पटेल जी मैं आपसे ही ले लेती हूं कि आखिरकार जिद क्यों है? आप भी जानते हैं, बखूबी जानते हैं कि नंबर गेम में तो एनडीए आगे है, स्पीकर उनका ही तय होना है, तो फिर ये जिद क्यों?
देखिए अपर्णा जी, जिद कुछ भी नहीं है। आप ये भी कह सकते हैं कि सत्ता पक्ष जिद कर रहा है, क्योंकि परंपरा रही है। ये हम सभी जानते हैं कि कोई नियम नहीं है। सांसद और विधानसभा में संसद सब में कि विपक्ष का जो है डिप्टी स्पीकर रहे, ये कहीं परंपरा नियम नहीं है, लेकिन परंपरा रही है कि अध्यक्ष जो होता है वो सत्ता पक्ष का हो जाता है और एक संचालन करने के लिए, लोकसभा के संचालन के लिए विपक्ष को उपाध्यक्ष का पद दे दिया जाता है। सबसे बड़ी बात यह है कि जो लोकसभा चुनाव के बाद लोकसभा चले, उसकी सबसे पहली जिम्मेदारी सत्ता पक्ष की होती है, क्योंकि वो सरकार में होते हैं, उन्हें संसद को चलाना होता है और चलाने के लिए समन्वय की आवश्यकता है। और समन्वय जब भी होता है कि जब हम सब मिलकर निर्णय करें। कांग्रेस ने कहा था और पूरी जो इंडिया गठबंधन उन्होंने कहा था कि हम स्पीकर पद पर एनडीए के साथ में हैं, लेकिन आप आप अध्यक्ष पद ले लीजिए और हमें उपाध्यक्ष का पद दे दीजिए। तो इसमें जिद की बात तो नहीं थी। आप ये भी कह सकते हैं कि जिद एनडीए कर रही है, जिद तो, तो जब ही होगी ना, अगर जिद नहीं होती वो उपाध्यक्ष का पद दे देते तो शायद चुनाव की नौबत नहीं आती।
ठीक है, bjp के स्पोक्स पर्सन से इस बात का जवाब लेंगे कि जिद वो क्यों कर रहे हैं। अगर वो बात आराम से मान जाते तो फिर शायद नौबत ही नहीं आती। डॉक्टर आर के शुक्ला, किस तरह से आप देख रहे हैं नंबर गेम में भले ही विपक्ष नंबर गेम उसका फेव, उसके फेवर में ना हो, लेकिन क्या एक मैसेज देने की कोशिश की गई है? विपक्ष अपनी मौजूदगी यहां पर दर्ज करवा रहा है कि इस बार ताकतवर विपक्ष सामने खड़ा है।
निश्चित रूप से 2024 के जो लोकसभा चुनाव परिणाम आए हैं उसमें जो अभी हमारा आईएनडी नीति गठबंधन है, विपक्ष है, वो स्ट्रांग विपक्ष है। और 2014 और 2019 की अपेक्षा मुझे लगता है कि इस विपक्ष, ये विपक्ष में पूरे देश का प्रतिनिधित्व शामिल है। अब चूंकि उनके पास संख्या बल भी है, स्ट्रांग विपक्ष है, तो वो अपनी शक्ति का एहसास कराना चाह रहे हैं ताकि आने वाले पाँच सालों तक ये सरकार किसी भी किसी भी एरिए में मनमानी ना कर सके। अब रहा सवाल स्पीकर के चुनाव का, ये सभी को दिखाई दे रहा है और होना भी यही है कि कि, कि जिन एनडीए गठबंधन स्पीकर का चुनाव आसानी से जीत जाएगा क्योंकि संख्या बल उनके साथ है।
हम्म
293 के साथ साथ आज जैसी खबरें आ रही हैं कि चार सांसद जो है ना जगनमोहन रेड्डी जी की, उन्होंने भी समर्थन का ऐलान कर दिया है। मतलब 297 उनके पास ऑलरेडी हो चुके हैं।
हम्म
लेकिन अब आप दूसरी तरफ देखिए, शायद ऐसी खबरें हैं, उसका मैंने पुख्ता प्रमाण मेरे पास नहीं है, कि जो इन्हें टीएमसी ने शायद प्रश्न लगाया है कि आपने हमसे पूछकर मिस्टर के सुरेश को विपक्ष का उम्मीदवार डिक्लेयर नहीं किया।
हम्म
इससे क्या अंदाजा लगाया जाता है कि पहले ही क्षेत्र में पहले ही दिन शायद जो इंडिया आईएनडीए गठबंधन है उसमें फूट नजर आ रही है। और ऐसी स्थिति में विपक्ष को चाहिए कि कम से कम <clears throat> लोकसभा स्पीकर का चुनाव अब चूंकि होना है, क्योंकि दोनों ही पार्टियों, दोनों ही प्रत्याशियों ने नामांकन दर्ज कर दिया है, परिणाम कुछ भी रहे, लेकिन आने वाले समय में जनहित के मुद्दों को लेके अगर वो अपनी विपक्ष के विपक्ष की भूमिका निभाते हैं तो इसका फायदा कहीं ज्यादा मिलेगा, बशर्ते कि सिर्फ जिन्हें विरोध के लिए विरोध करें।
हम्म। बिल्कुल, विरोध के लिए विरोध करें, सिर्फ करने के लिए विरोध ना करें। ठीक है, सुरेश शर्मा जी, यहाँ पर एक और बात जो निकलकर सामने आ रही है, जिस तरह से के सुरेश को विपक्ष ने अपना उम्मीदवार बनाया, ओम बिरला उत्तर भारत की राजनीति से आते हैं और के सुरेश केरला से आते हैं, दक्षिण प्लस दलित, क्या ये कार्ड खेलने की कोशिश की गई है?
देखिए, पहले तो सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा कि ये जो हो रहा है ये लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि लोकसभा अध्यक्ष जो है वो एक, जैसा सभी कह रहे हैं, मैं भी उसको सहमत हूं कि वो किसी एक दल का प्रतिनिधि होने के बजाय पूरे के पूरे सदन का प्रतिनिधि होता है, सदन का संरक्षक होता है। इसलिए उसके चुनाव के बारे में ना होए तो ज्यादा लोकतंत्र की दृष्टि से अच्छा माना जाएगा। दूसरी बात यह है कि विपक्ष ये कह रहा है कि हमको उपाध्यक्ष दे दीजिए और लोकसभा अध्यक्ष आप ले लीजिए, हम इसके लिए सहमत हैं। इसके अंदर एक बड़ी कुटिलता है, और कुटिलता यह है कि अभी कोई लोकसभा उपाध्यक्ष का चुनाव नहीं हो रहा है। लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव यदि आज शेड्यूल में होता तब ये बात बहुत ही जायज होती और बिल्कुल अनाउंस कराना चाहिए। लेकिन आप पहले ये शर्त रख रहे हैं कि आप हमको पहले वादा करिए। इसका अभिप्राय क्या हुआ कि जब भी चुनाव होगा उपाध्यक्ष के लिए, पिछला तो पांच साल ही नहीं हो पाया था इन्हीं चक्रों में या जिस भी कारण से, जिसके आरोप भी लग सकते हैं, तो आप उपाध्यक्ष के चुनाव के समय इस प्रकार की जिद करते या दोनों साथ होते तब जिद करते तो आपकी ये बात व्यवहारिक लगती थी। दक्षिण का आपने इसलिए केरल का व्यक्ति किया है कि क्योंकि वायनाड से जो है rahul gandhi जी ने इस्तीफा दे दिया और वहां प्रियंका जी को चुनाव लड़ना है, तो एक बड़ा समीकरण ये देखा जा रहा है कि भाई देखिए, हमने तो जो है अध्यक्ष देने के लिए कोशिश की थी, लेकिन उसका परिणाम क्या आया क्या नहीं आया, ये हमारे पास बहुमत नहीं था।
हम्म। हम्म।
एक जल्दबाजी, एक जल्दबाजी इसमें ये देखिए कि चूंकि वेणुगोपाल जी केरल से ही हैं, तो एक ये भी एक बड़ा समीकरण है। तो मुझे ये लगता है कि जो एक आरोप लगता था कि वामपंथी जो लीडरशिप है जो आजकल कांग्रेस को टेक ओवर करे हुए है, उसके झमेले में rahul gandhi जी फंस गए।
हाँ।
अन्यथा ऐसा कोई कारण नहीं दिखाई देता कि लोकसभा अध्यक्ष के लिए इतनी कड़वाहट पैदा की जाए। जो कहा गया, संदेश दिया गया, वो प्रोटेम स्पीकर के लिए बहुत जबरदस्त संदेश था और उस संदेश के बाद सभी जगह इस बात को लेकर के प्रशंसा हो रही थी कि कांग्रेस ने बड़ा नीतिगत बातें उठाई हैं, सैद्धांतिक बातें उठाई हैं।
और कंस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स की बात यहाँ पर कही जा रही थी। ठीक है, बृजगोपाल लोया जी भी जुड़ गए हमारे साथ, bjp के स्पोक्स पर्सन हैं। बृजगोपाल लोया जी, कांग्रेस के जो मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं शैलेंद्र पटेल जी, वो ये कह रहे थे कि भाई जिद विपक्ष की क्यों कहलाई जा रही है, जिद तो सत्ता पक्ष की भी है ना। आप एक तरफ कैमरे के आगे कह रहे हैं कि जो स्पीकर, डेप्यूटी स्पीकर हाउस का होता है, किसी पार्टी का नहीं है, किसी पक्ष का नहीं, तो फिर आपने क्यों नहीं परंपरा निभाई, क्यों नहीं उपाध्यक्ष के पद के लिए विपक्ष को देने पर राजी आप हो गए, चुनाव की नौबत ही नहीं आती।
नहीं, बिल्कुल ठीक बात है। परंपरा की जो लोग चर्चा कर रहे हैं, पहले वो देखें कि परंपराएं क्या हैं। 2019 से 2024 तक तो लोकसभा के उपाध्यक्ष का पद खाली पड़ा रहा, तब तो आपने इसकी चर्चा नहीं करी कि परंपराएं क्या हैं। परंपराएं आपको याद होगा कि जो लोग आज परंपरा की दुहाई दे रहे हैं मध्य प्रदेश में, उन्होंने विधानसभा में उपाध्यक्ष का पद नहीं दिया था भारतीय जनता पार्टी को, जबकि अब तो लगभग बराबरी के दल थे। देखिए, परंपराओं की बात उन्हें कहना शोभा देता है जिन्होंने परंपराओं का पालन किया हो, एक बात। दूसरी बात, यदि आज विपक्ष ने और कांग्रेस पार्टी ने यदि खुले मन से जो सहयोग करने की बात कही थी पहले, यदि कांग्रेस ने वो किया होता तो निश्चित जब उपाध्यक्ष का चुनाव होता तो उनकी बात में वजन होता। परंतु मुझे नहीं लगता है कि जिस तरह से कांग्रेस ने आज करने का प्रयत्न किया, देश ये देख रहा है कि ये एक स्पीकर के चुनाव से ज्यादा सौदेबाजी लग रहा है कि यदि आप उपाध्यक्ष हमें दे देंगे तो हम अध्यक्ष में आपका सहयोग करेंगे।
हम्म।
तो देश की जनता ये सब देखती है, वो जानती है कि ये देश सौदेबाजी के आधार पर नहीं चलेगा, योग्यता के आधार पर चलेगा। ओम बिरला जी ने कई मानक स्थापित किए हैं पिछले पांच वर्षों में लोकसभा स्पीकर रहते हुए। और एक बात और कहूंगा कि पहला अवसर था कि जब कोई लोकसभा का स्पीकर रिपीट कर रहे थे, यदि ऐसे समय में विपक्ष अगर उसमें अगर उसको निर्विरोध चुनाव कराता तो उन्हें भी शोभा देता, देश की इज्जत बढ़ती और जो भारत की एकता की हम दुहाई देते हैं वो एकता दिखाई भी देती। परंतु जो लोग एकता की चर्चा करते हैं, जो लोग जोड़ने के लिए यात्रा करते हैं, वो लोग किस तरह सौदेबाजी करते हैं एक एक पद में, ये आज पूरे देश ने देखा है।
हम्म। शैलेंद्र पटेल जी, जो बृजगोपाल लोहिया जी ने बोला कि आप तो सौदेबाजी पर उतर आए और अब ये बस दिखाने के लिए आपने प्रत्याशी उतार दिया है, पहला सवाल तो ये, और दूसरा एका की बात यहाँ पे की, वो उस सवाल पे भी मैं आ रही थी कि जो कैसे आप मजबूत विपक्ष का परिचय दे पाएंगे जब विपक्ष में ही एकता नजर नहीं आएगी। टीएमसी की तरफ से जो बयान आया है वो क्या दिखाता है?
देखिए, जहां तक आपका सवाल है कि ये स्थिति उत्पन्न क्यों हुई, पहली बात है, मैंने आपसे पूर्व में भी कहा कि सदन चलाने की जिम्मेदारी, पहली जिम्मेदारी सत्ता पक्ष की होती, कोई विपक्ष भी की भी जिम्मेदारी होती, लेकिन वो सरकार चला रहे होते हैं, सामंजस्य की आवश्यकता होती है। और कोई ये मोल भाव नहीं हो रहा है, एक मांग है। अगर आप हम मिलके चलाना चाहते हैं, आप कहते हैं कि हम ऐसा कर लें, साथ में कोई कहता है कि आप इसके साथ ये कर लेगा तो बेहतर तरीके से हम हम संसद को चला पाएंगे, देश हित के निर्णय कर पाएंगे। अब आप कहेंगे कि हम जो कह रहे हैं आप वैसा का वैसा मान लें, ये कहाँ तक उचित है? और जहां तक परंपराओं की बात है, पिछला साल सरकार किसकी थी, कौन वहां पे लीडर थे? भारतीय जनता पार्टी की जिम्मेदारी थी। आप पिछले 30-40 सालों का रिकॉर्ड उठा के देखिए, लगातार ये परंपरा चली आ रही है लोकसभा में।
नहीं तो कह रहे हैं ना कि पिछली बार तो आपने उपाध्यक्ष नहीं मांगा, इस बार क्यों उपाध्यक्ष मांग रहे हैं?
अब दे, देखिए दे,
मध्य प्रदेश विधानसभा में आपने उनको नहीं दिया उपाध्यक्ष, आप क्यों अपने लिए मांग रहे हैं?
दे, अब देखिए अपर्णा जी, अभी लोकसभा की बात चल रही है, आप विधानसभा की जब बात चलेगी निश्चित रूप से उस बारे में भी हम चर्चा कर लेंगे। मध्य प्रदेश में क्या हुआ, ये देश की बात चल रही, लोकसभा के अंदर जो अभी तक मान्य परंपरा है, मानना ना मानना ये सत्ता पक्ष के हाथ में, कोई उनके ऊपर मजबूरी नहीं है, कोई उनके लिए कंपलसरी नहीं है, कोई नियम या कायदा कानून नहीं है कि वो माने ही सही। लेकिन जब हम कहते हैं कि सबको मिलकर चलना है, सबको साथ लेके चलना है, तो आप उस तरीके से कर सकते हैं। अब के सुरेश जी लगातार पैंतीस साल से सांसद हैं, अब उसमें केरल का पॉइंट अभी हमारे सुरेश शर्मा जी ने कह दिया, वामपंथी का पॉइंट दे दिया, सीनियर व्यक्ति हैं, लगभग पैंतीस साल का लोकसभा का अनुभव, पैंतीस साल का अनुभव है, अगर ऐसे व्यक्ति को करें उसमें भी राजनीति दिख रही, तो आप क्या कहेंगे?
आ रही हूँ बृजगोपाल जी, आ रही हूँ।
कोई जूनियर व्यक्ति को तो बोला नहीं था जिसका लंबा अनुभव है, लंबे अनुभव के साथ ओम बिरला जी ने जो स्थापित की वो भी हमारे सामने, सौ सौ सांसदों को उन्होंने स्थगित लोकसभा से बाहर निकाला, वो भी हमारे सामने कि क्या उन्होंने मानक स्थापित किए। उन बातों में नहीं मैं जाना चाहता कि आज उन्होंने पिछले कार्यकाल में क्या किया। विषय यह है, कांग्रेस ने कहा कि आप ठीक है, आप जिसको बनाएंगे हम उनके साथ हैं, जो पिछले बार में हो गया वो हो गया, आप अध्यक्ष का चुनाव करिए, हम आपके साथ हैं, उपाध्यक्ष पद दे दीजिए। क्यों आपने लोकसभा की जो अध्यक्ष चुनाव के साथ उपाध्यक्ष चुनाव नहीं करवा रहे हैं? ये तो आप करवा सकते थे, लेकिन जानबूझ के नहीं किया। ये कुटिलता नहीं होगी। अभी सुरेश शर्मा जी कह रहे थे वो राजनीतिक पत्रकार
नहीं, लेकिन शैलेंद्र जी, इससे पहले कि आपके बृजगोपाल जी कुछ कहना चाह रहे हैं इसमें, उनका कमेंट मैं लूं, लेकिन नंबर्स तो है नहीं ना, तो फिर दिखावे के लिए क्यों उतारा गया है प्रत्याशी?
वाली विषय नहीं है। देखिए विपक्ष क्या नंबर नहीं है तो हम किसी बात का मुद्दा नहीं उठाएंगे क्या? क्या हम चुप रहेंगे? या लोकसभा में अगर हम गए हैं, ये तो नंबर तो जो जिसका होगा उसकी सरकार रहेगी, ये तो बात है। और नंबर नहीं है तो क्या चुपचाप सारी चीजें सहन करेंगे क्या?
ठीक है, हाँ
अपनी बात नहीं रखेंगे क्या? लोगों की अपेक्षाएं नहीं रखेंगे क्या?
ठीक है बृजगोपाल जी, अब सदन के अंदर पहुंचे हैं तो मुद्दे उठाएंगे ही, लड़ाई लड़ेंगे ही, ये कह रहे हैं शैलेंद्र जी।
क्या उसके लिए लड़ाई नहीं लड़ेंगे क्या? ये ये कह के हम चुप हो जाएं कि नंबर नहीं है हम चुपचाप बैठे रहेंगे?
आप क्या कहना चाह रहे थे बताइए जी।
लड़िए, बिल्कुल लड़िए, हम तो खुद कह रहे हैं, मगर लड़ाई किसकी लड़ेंगे? इस देश की 140 करोड़ जनता की लड़ेंगे या एक परिवार के किसी नेता के जिद के आप लड़ाई लड़ेंगे? सरकार
आ, लोया जी, आपका सिग्नल शायद फ्रीज हो गया है, यहाँ पर रिकनेक्ट करने की हम कोशिश करें। जी
सुनिए सुनिए सुनिए, कब तक संविधान की आप दुहाई देंगे? आप मुझे ये बताइए, कभी एक मुख्यमंत्री का वोट लोकसभा में डलवा देते हैं और किसकी दुहाई देते हैं नहीं पता। एक बात और बड़े विनम्रता से कहना चाहता हूं कि कांग्रेस पहले ऐसे उदाहरण भी बताए, कहीं करके दिखाए कि हमने ये किया था। अरे आपने तो इस देश के लोकतंत्र को नष्ट कर दिया था। आज ही वो दिन है 25 जून 1975 को आपने इस देश के संविधान को सस्पेंड कर दिया था। आज उसकी प्रतियां आप लहरा कर इस देश को क्या दिखाना चाहते हैं कि हमने इस देश के इसी संविधान को नष्ट किया था, इसी में दिए गए 10 मौलिक अधिकारों को हमने समाप्त कर दिया था। और मैं आज फिर से कहता हूं, जब चुनाव आज स्पीकर का था तब जिस तरह का रवैया है वो दुर्भाग्यपूर्ण है। और एक बात और है, आपके पास नंबर है वो तो ठीक है, वाईआरसीपी ने फिर ओम बिरला जी को अपना समर्थन दे दिया। इस तरह की भाषा ममता बनर्जी ने प्रयोग में लाई है कि वो भी आपके साथ नहीं है, तो आपका जो अलायंस 231 का दिख रहा था वो ऐसा दिखाई देता है कि यदि मतदान हुआ तो वो 150 से 175 तक रह जाएगा। तो इसमें किरकिरी कौन करवा रहा है और किसकी हो रही है, ये भी तो देश देख रहा है।
हम्म शैलेंद्र जी।
देखिए, पहली बात जो मैं कहना चाहता हूं कि पहले की परंपराएं को आप देख लीजिए, जिस तरीके से लोहिया जी कह रहे हैं, बात किरकिरी की नहीं है, बात इश्यू की है कि इस तरीके से हमें अगर सदन चलाना है तो आप इस तरीके से करिए, लेकिन हमें नहीं चलाना है। जिस अहंकार से आपने चुनाव लड़ा, 400 पार का नारा दिया और प्रधानमंत्री जी की लीड साढ़े पांच लाख से डेढ़ लाख पर आ गई, वो इस, अरे आप, अरे आप सुन तो लीजिए मेरी बात, मेरी बात सुन लीजिए, मैंने बीच में डिस्टर्ब नहीं किया आपको, बीच में लोहिया जी सुनने की आदत डाली है।
एलाई पार्टनर थे और आपने उन्हें लोकसभा का अध्यक्ष बनाया था और से मूल पार्टी ने कहा कि आप देकर मतदान में उन्होंने नहीं
भारतीय जनता पार्टी की यही सबसे बड़ी समस्या है, वो बोलते बहुत हैं, सुनते नहीं है।
इस परंपरा की दुहाई दे रहे हैं या इस परंपरा की दुहाई दे रहे हैं कि किस तरह एक
पहले मुझे बोलने नहीं दीजिए मेरी बात,
ठीक है लोया
सदन
अरे
जी, लोया
का सदस्य
मेरी बात तो सुन लो लोहिया जी, आप वरिष्ठ आदमी है, लोहिया जी मेरी बात तो सुनिए।
जी, लोया जी, क्योंकि वैसे ही आप स्काइप से जुड़े हुए हैं तो आपका थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम हो गया अगर आप एक साथ बोलेंगे तो। ठीक है, बोलने दीजिए, फिर मैं आऊंगी।
देखिए, देखिए ये देखिए यही समस्या उनकी, आप जब बोल रहे हैं हमने सुन रहे हैं, मेरी बात सुन लीजिए, आप मुझ पर राजी हो या ना हो।
नहीं, लेकिन समस्या तो विपक्ष की एका को लेकर के शैलेंद्र पटेल जी, जब आपका ये इंडिया गठबंधन तैयार हुआ तो नीतीश कुमार आए थे उस आइडिया को लेकर, लेकिन फिर बाद में वही अलग हो गए।
देखिए विपक्ष,
अब जिस तरह से आपने पहली लड़ाई के लिए कदम बढ़ाया है सदन के अंदर, तो वहां पर टीएमसी नाराज दिखाई दे रही है, तो कहीं ना कहीं तो आपको अपने गिरेबान में झांकना पड़ेगा ना।
देखिए देखिए निश्चित रूप से इंडिया गठबंधन में बहुत सारी पार्टियां कहीं ना कहीं अगर कुछ चीजें होंगी उसको बैठ के दूर कर लेंगे, उसमें कोई इशू नहीं। अब एक परिवार को लेकर आ गए, क्या rahul gandhi स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का चुनाव लड़ने जा रहे हैं, वो आठ बार, आठ बार के सांसद, एक, एक अनुसूचित, अनुसूचित जाति का व्यक्ति है, उसको, उसको अगर हम लड़ा रहे हैं तो उसमें आपको दिक्कत क्या है?
कब करेंगे, दूर कब करेंगे? और दूसरी बात, दूसरी बात हम जो बार बार कह रहे हैं, जो बार बार कह रहे हैं पार्टी नीतियां देश के लिए होनी चाहिए कि किसी विशेष के लिए, क्या पार्टी देश को बांटने के लिए होना चाहिए?
देश बना, लोहिया जी बीच में क्यों बोलते हैं यार, आप इतने वरिष्ठ होकर बीच में बोलने का प्रयास करते हैं, कुछ तो मुझे मेरी बात कर लीजिए।
क्या आप भी उत्तर दक्षिण का बखेड़ा खड़े खड़ा करेंगे, कभी गोरे काले करेंगे, इस तरह से बांटते रहेंगे इस देश को।
अरे कुछ तो सुने, सुनने की आदत डालें लोहिया जी, आप सुनने की आदत नहीं है, आप जरा सुने पहले।
नहीं नहीं
मैं आपसे कह रहा हूँ कि
मैं बीच में नहीं बोला था
नहीं, सुन लीजिए,
आप वही
आपके, नहीं अपर्णा जी मैं बीच में नहीं बोला था, ये बड़े लो, लोहिया जी जरा सुनने की आदत डालिए, आप सुनने की आदत डालिए, आप ना जाने कौन
सुन लीजिए, सुन लीजिए,
को नहीं
नहीं
सा एक परिवार को बीच में
मैं कह रहा हूँ
नहीं सुन लीजिए ना, ओवरलैप मत कीजिए एक दूसरे को, नहीं तो मुझे अगले मेहमान की तरफ बढ़ना पड़ेगा।
लेकर आते हैं। के, के सुरेश जी क्यों लोहिया जी क्यों आप, या तो मैं, मैं नहीं बोलूं, आप ही
तीस सेकंड में पटेल जी, तीस सेकंड में अपनी बात कंप्लीट कर लीजिए प्लीज।
देखिए। मैं एक बात कहना चाहता हूं, लोहिया जी जिस तरह का इल्जाम लगा रहे हैं, क्या के सुरेश गांधी परिवार से हैं, आठ बार के सांसद हैं, अनुसूचित जाति के हैं, वो कहीं ना कहीं वरिष्ठ है, इसलिए उनका नाम आगे बढ़ा है।
ये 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 यही आपसे पूछना चाहता था।
इनको क्यों पेट में दुख रहा है कि अनुसूचित जाति का व्यक्ति के उपाध्यक्ष बन जाएगा?
जब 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 आप आने की क्षमता होती है तब ये बातें याद नहीं आती।
फिर बीच में बोलने लग गए, फिर बीच में बोलने लग गए। अरे शांति रखो लोहिया जी, कुछ शांति रखो,
ठीक है,
बार हारना होता है
अरे शांति सुनो पहले फिर बोलिएगा लोहिया
ठीक है, मैं आगे बढ़ रही हूं।
तो आप लाते।
जी।
यही यही हमारा आरोप है। कब तक ठकेंगे अनुसूचित जाति को? पिछली बार आपको याद होगा जब आप राष्ट्रपति बना सकते थे तब नहीं बनाया, मगर जब आपका राष्ट्रपति नहीं बन सकता था तो आप
अरे फिर वही वाली बात है, अरे आप सुनने की बात तो करिए, तो सुनने की बात करिए।
सुनने की आदत
मीरा कुमार जी को लेकर
ठीक
डालिए, सुनने की आदत
ये
है, ठीक है।
नहीं डाल रहे हैं आपको। अरे पहले किस कांग्रेस ने नहीं बनाया क्या?
उन्हें कब तक अनुसूचित जाति जनजाति
डॉक्टर आर के शुक्ला जी,
आप पहले काउंसिल।
का काम आप करेंगे, वही शैलेंद्र जी हमारा प्रश्न कब तक?
डॉक्टर आर के शुक्ला जी, नंबर्स की लेकर बात हो गई यहाँ पर कि नंबर फेवर में नहीं है, लेकिन कांग्रेस ने या विपक्ष ने साफ कर दिया है कि देखिए मौजूदगी दर्ज करवाने के लिए ही या अपनी असहमति दिखाने के लिए ही उम्मीदवार तो उतार दिया गया है, नतीजा क्या होगा सबको पता है, लेकिन क्या ये आगे का सफर भी दिखा रहा है? ये ट्रेलर है, अभी पूरी पिक्चर बाकी है।
निश्चित रूप से इंडिया गठबंधन ने जो ये निर्णय लिया है लोकसभा स्पीकर के चुनाव में अपना उम्मीदवार खड़ा करके, उन्होंने आने वाले भविष्य में सरकार को सरकार को एक एक संदेश दिया है कि अब विपक्ष चुप बैठने वाला नहीं है। सरकार के प्रत्येक कदम का या ऐसे कदम जो विपक्ष के हिसाब से उचित नहीं होंगे वो उसमें फाइटिंग की पोजीशन में रहेंगे। अब हार या जीत तो ये है ना वोटिंग के बाद ही तय होगी कि कि कल किसका स्पीकर चुना जाता है। निश्चित रूप से संख्या बल में एनडीए गठबंधन आगे है और उसका स्पीकर चुना जाना तय लग रहा है, लेकिन विपक्ष भी पीछे हटने को तैयार नहीं है इस और वो अपनी फाइटिंग पोजीशन जनता को भी दिखाना चाहता है कि अब विपक्ष चुप नहीं बैठेगा।
हम्म। सुरेश शर्मा जी, एक बार फिर मैं दक्षिण की सियासत का रुख कर लेती हूँ इसी पूरे मुद्दे को लेकर, क्योंकि भले ही उम्मीदों के अनुरूप परिणाम bjp के लिए ना आए हो, लेकिन दक्षिण में bjp की एंट्री तो हो ही चुकी है। केरल में भी एक सीट bjp लेकर आ ही गई, यानी कि कहीं ना कहीं उस गढ़ को भी उसने, उस गढ़ में भी एंट्री ले ली जहां पर कल तक उसे कहा जाता था कि वो एक तरह से बैन नजर आती है कि वहां की आवाम नहीं जाती है bjp की तरफ, लेकिन वहां भी उसकी एंट्री हो ही गई। तो क्या इसी को देखते हुए कि कहीं दक्षिण जो किला रहा है कांग्रेस का, वहां पर भी bjp ना अपने पैर पसार ले, इसको देखते हुए ये एक बड़ा मूव कह सकते हैं?
देखिए, केवल केरल ही नहीं, तमिलनाडु को छोड़ करके सारे दक्षिण के राज्यों में bjp ने अपनी स्थिति को सुधारा है।
हम्म
तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार है, दोनों के आठ आठ सांसद हैं। आप उड़ीसा देख लीजिए, आप जो है कर्नाटक देख लीजिए, उसके अंदर bjp की संख्या ज्यादा है, कांग्रेस की संख्या कम है। इसलिए दक्षिण में bjp ने अच्छी स्थिति बनाई। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं कि यदि प्रियंका गांधी जी को चुनाव नहीं लड़ना होता तो दक्षिण के जिन महानुभाव को, जिन्हें दलित कहा जा रहा है, उनके उनके लिए इतनी लॉबिंग और ये व्यवस्था करने की आवश्यकता नहीं होती। जैसा कि सरकारी पक्ष ने कहा है कि यदि आपको ये लगता है कि एक दलित के साथ न्याय होना चाहिए तो उन्हें नेता प्रतिपक्ष बना दीजिए।
हम्म।
ये उनका कहना है, मेरा कहना नहीं है, ये अधिकार कांग्रेस के पास है। लेकिन मैं जो एक बात आपको और महत्वपूर्ण कहना चाहता हूं वो, वो ये है कि इस बात की क्या गारंटी है कि सरकार जो है वो विपक्ष को उपाध्यक्ष नहीं देगी। यहाँ सारी बार्गेनिंग ये हो रही है कि जो उपाध्यक्ष बनना चाहिए वो कांग्रेस पार्टी का होना चाहिए। कल यदि तृणमूल का बन गया, कल यदि शरद पवार जी की पार्टी का बन गया, डीएमके का बन गया, जैसा पिछली बार भी हुआ था। तो इस प्रकार से यदि मान लो जो इंडी, इंडिया गठबंधन का, इंडिया ब्लॉक के जो दल हैं, उन कांग्रेस को छोड़ करके यदि अन्य किसी को उपाध्यक्ष का पद दे दिया जाए तो ये कहां से जो है वो हो जाएगा कि परंपरा को तोड़ दिया गया है। मुझे जहां तक समझ में आ रहा है, ये एक दबाव बनाया जा रहा है कि कांग्रेस के प्रतिनिधि को लोकसभा का उपाध्यक्ष बनाया जाए, ऐसा आश्वासन दिया जाए। ये मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि यही बात जो है, जो राजनाथ सिंह जी के साथ बैठक हुई थी उसमें टी आर बालू साहब गए थे, उन्होंने उस पर हस्ताक्षर करने के लिए हाँ भर ली थी और नॉमिनेशन पर। लेकिन कांग्रेस के जो वेणुगोपाल जी हैं उनकी तरफ से ये कहा गया कि हमारे पहले ये तय करिए कि हमारे व्यक्ति को जो है आप उपाध्यक्ष बनाएंगे, हमारे व्यक्ति को उपाध्यक्ष बनाएंगे।
और क्या सुरेश जी आपको बीच में रोक रही हूं, लेकिन आप ही की बात में एक छोटा सा सवाल, आप अपनी बात कंप्लीट कीजिएगा।
तो इस
क्या यही वजह है कि ममता बनर्जी से भाप गई, टीएमसी भाप गई और इसीलिए वक्त रहते ही उन्होंने नाराजगी जाहिर कर दी?
देखिए, कांग्रेस का राजनीतिक इतिहास देखिए, अब जितनी बार भी कांग्रेस के समर्थन से कोई भी व्यक्ति प्रधानमंत्री बना है, उनके उनको उन्होंने सक्सेस नहीं होने दिया। इंडिया गठबंधन बना जो है, आप पहले व्यक्ति को देख लीजिए जिसने प्रारंभ किया था उसको बाहर कर दिया गया, वातावरण ऐसा निर्मित हुआ।
हम्म।
कांग्रेस जो है हमेशा ताकतवर होने के लिए प्रयास करती है और करना भी चाहिए, उसको कोई इनकार नहीं कर सकता। इसके कारण टीएमसी की नाराजगी है कि ये सारा का सारा चार लोगों ने बैठ करके, मैं फिर कह रहा हूं, जो वामपंथी विचारधारा के वेणुगोपाल जी और जयराम रमेश जी और इन सब लोगों ने जो rahul gandhi को घेर रखा है, कांग्रेस और वो उनको चलने ही नहीं दे रहे।
ठीक है, अपर हैंड कांग्रेस रखना चाहती है गठबंधन का हिस्सा होने के बावजूद भी, और शायद इसीलिए नाराजगी सामने भी आ गई है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का चर्चा में शामिल होने के लिए। इतना ही वक्त मेरे पास था, लेकिन ये पहली बार होने जा रहा है कि चुनाव होगा अध्यक्ष पद के लिए और दोनों ही तरफ से अपनी अपनी कमर कसने की बात यहां पर कही जा रही है। लेकिन यहां सवाल यही है कि जो सामने दिखाई दे रहा है निशाना वही है या निशाना कुछ और है। लगातार खबरें जारी हैं, आप जुड़े रहिए News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के साथ।